Welcome to Insight Tecs. Here we will learn about power transmission element and control system. पिछले वीडियोस में हमने Sub-station के आउटडोर इक्विपमेंट्स क्या क्या होते हैं वो जाना था, सिंगल लाइन डायग्राम क्या होता है वो जाना था, और सिंगल लाइन डायग्राम में जो जो इक्विपमेंट्स Sub-station में आउटडोर्स रहते हैं तो उनको कंट्रोल करने के लिए Sub-station के अंदर इंडोर कंपोनेंट्स होते हैं, उनके बारे में आज हम जानेंगे। किसी भी Sub-station का मेन इंडोर कंपोनेंट जो होता है वो होता है control panel. जैसे कि हमने आउटडोर कंपोनेंट्स देखे थे Sub-station के, उनको कंट्रोल करने के लिए control room के अंदर कंट्रोल पैनल्स होती है। कंट्रोल पैनल्स में क्या-क्या चीज़ें होती है वो अभी हम देखेंगे। अभी यहाँ पे एक 66 के we control panel है, तो उस control panel में सबसे पहले है सेमाफोर इंडिकेशन, यानी कि ब्रेकर ऑन है या ऑफ वो दिखाता है, आइसोलेटर ऑन है या ऑफ उसका इंडिकेशन यहाँ पे होता है। फिर होता है अनाउंसिएटर। अगर कहीं पे फीडर बे में या तो लाइन पे कुछ प्रॉब्लम है तो वो क्या प्रॉब्लम है उसके लिए एक अनाउंसिएटर दिया जाता है कि जिसमें इंडिकेट होता है कि ये प्रॉब्लम आया है। फिर जैसे हमने बाहर देखा था कि सीटी होती है, पीटी होती है, तो वही सीटी का करंट यानी कि लाइन पे अभी कितना करंट पास हो रहा है वो दिखाता है हमें। फिर वाट मीटर होता है, वोल्ट मीटर होता है एंड कॉस्फाई मीटर जो पावर फैक्टर इंडिकेट करता है। उसके बाद इंडिकेशन बल्ब्स होते हैं, जैसे कि ब्रेकर ऑन है तो रेड एलईडी चालू रहेगा, ब्रेकर ऑफ है तो ग्रीन एलईडी रहेगा। फिर ट्रिप सर्किट हेल्दी है और स्प्रिंग चार्ज है, ऐसे सारे इंडिकेशंस हमें यहाँ पे बल्ब्स के द्वारा दिखाए जाते हैं। फिर ब्रेकर का कंट्रोल करने के लिए एक स्विच होती है जिसको बोलते हैं TNC, trip neutral close switch, यानी कि ब्रेकर को ऑन और ऑफ करने के लिए ये स्विच होती है। फिर अगर ट्रांसफार्मर की पैनल है ये, तो यहाँ पे डिफरेंशियल रिले रहता है, और अगर सिर्फ फीडर पैनल है तो बैकअप रिले रहता है। बैकअप रिले यानी कि over current and earth fault relay, और डिफरेंशियल रिले रहता है वो ट्रांसफार्मर के लिए होता है।
उसके अलावा यहाँ पे ट्रिप सर्किट फॉल्टी रिलेज होते हैं, ट्रिप सर्किट सुपरविजन रिले, फिर अपना ऑक्सिलरी रिले रहता है, ट्रांसफार्मर का ऑक्सिलरी रिले, और एक रिले रहता है जो मास्टर रिले बोलते हैं उसे, तो वो ब्रेकर को ऑटोमेटिकली ट्रिप कमांड भेजता है अगर कुछ प्रॉब्लम हुआ तो। फिर नीचे टेस्ट टर्मिनल ब्लॉक्स दिए हैं, तो अगर पैनल को टेस्ट करना है तो यहाँ पे वो हम सिटी इंजेक्शन दे के पैनल को टेस्ट कर सकते हैं कि पैनल बराबर है या नहीं, रिलेज बराबर है या नहीं। फिर एनर्जी मीटर होता है कि जो मेजर करता है कि कितना एनर्जी ट्रांसफ़र हुआ, या तो सेंट या रिसीव। तो इस तरह से पूरा 66 केवी पैनल हमने देखा। ऐसे ही टू ट्वेंटी के वी, फोर हंड्रेड के वी सारी पैनल्स होती है जिसमें कुछ कुछ चेंजेस होते हैं, लेकिन बेसिकली इतनी चीज़ हमेशा एक पैनल में रहती है। यहाँ पे हम लोग एक 11 केवी control panel देखते हैं। 11 केवी control panel जो होती है, तो जैसे हमने उसमें देखा था आगे कि ब्रेकर आउटसाइड रहते हैं, यानी कि आउटडोर ब्रेकर्स होते हैं, लेकिन 11 केवी में कहीं अभी सब जगह इंडोर ब्रेकर्स रहते हैं। कुछ कुछ जगह आउटडोर ब्रेकर होते हैं, लेकिन बाकी सारी जगह अभी इंडोर ब्रेकर्स आ गए हैं। तो उसकी पैनल इस तरह से होती है। तो उसी में उसमें भी watt meter, ampere meter, volt meter, cos phi meter सारे रहते हैं। फिर बैकअप रिले भी होता है इसमें। फिर पीएनसी जैसे हमने आगे देखा था। फिर एनर्जी मीटर रहता है, टेस्ट टर्मिनल ब्लॉक्स रहते हैं और इंडिकेशन लैंप्स रहते हैं। अभी ये जो कंपार्टमेंट दिखाया गया है वहाँ पे ब्रेकर रहता है। इसके अंदर एक वैक्यूम ब्रेकर होता है 11 केवी का। और ये जो नीचे वाला कंपार्टमेंट है उसमें अगर ये पैनल ट्रांसफार्मर की इनकमर पैनल है तो उसमें पीटी रहती है, अदरवाइज फीडर पैनल में यहाँ पे कुछ नहीं होता है। चलिए इसमें हम देखते हैं कि यहाँ पे जो बीच में खुला हुआ है वैक्यूम इंटरप्टर का ब्रेकर, तो अंदर इस तरह से ब्रेकर होता है और नीचे ब्रेकर के नीचे इस तरह से 11 के पीटी रहती है। और अभी हमने जो सारा देखा था उसके पीछे उसका कंट्रोल वायरिंग होता है और उसके पीछे 11 केवी बस होता है। वो पीछे 11 केवी बस किस तरह से होता है वो हम देखते हैं। ये बस इस तरह से होता है, यहाँ पे 11 केवी पावर सप्लाई होती है। तो यहाँ से ब्रेकर में जाता है करंट और ब्रेकर से केबल साइड करंट जाता है।
Station में आउटडोर में हमने ट्रांसफार्मर देखा था, तो ट्रांसफार्मर का एक टेप चेंजर होता है, उसको बोलते हैं ऑन लोड टेप चेंजर। तो उसको कंट्रोल करने के लिए एक पैनल होती है, उसको बोलते हैं O L T C panel. On load tap changer जो रहता है वो अपना ट्रांसफार्मर का वोल्टेज 1.25% के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकता है। तो उसकी टैप्स होती है एक से सत्रह तक, और उसके कंट्रोल के लिए एक पैनल होती है कि जहाँ से आप रिमोटली उसका ट्रांसफार्मर का टेप बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं। और उसमें अगर कुछ और दिक्कतें होती है, जैसे पावर सप्लाई फेलियर हुआ या तो फिर कूलर कंट्रोल फेलियर हुआ, तो उसका इंडिकेशन इस पैनल में हमें दिखा दिखाता है। नेक्स्ट जो है वो है सबसे important battery set. Battery set इस तरह से होता है। अभी हमने जो कंट्रोल पैनल्स देखी तो उसका कंट्रोल वोल्टेज जो होता है वो 110 वोल्ट डीसी या तो 220 वोल्ट डीसी रहता है। तो ये जो डीसी वोल्टेज है वो कहाँ से आती है? तो वो Sub-station में एक बैटरी सेट रहता है, उस उससे वहाँ पे सप्लाई होता है। और ये बैटरी सेट को चार्ज करने के लिए एक चार्जर भी होता है, वो हम आगे देखेंगे। लेकिन बैटरी सेट क्यों होता है? तो जब भी पावर सप्लाई Sub-station का पूरा फेलियर हुआ, फिर भी हमें कंट्रोल तो करना ही पड़ेगा ना पैनल को, ब्रेकर को। तो उस ब्रेकर को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास ये बैकअप सप्लाई रहता है, जो 1110 वोल्ट डीसी या 220 वोल्ट डीसी रहता है। अभी यहाँ पे जो हर एक बैटरी सेट होता है उसमें एक जो बैटरी होती है वो दो वोल्ट की होती है। तो जैसे हमने देखा कि अगर हमारा कंट्रोल वोल्टेज 1110 वोल्ट है तो वहाँ पे 55 बैटरीज रहेगी। तो 55 बैटरी को सीरीज करके उसको 1110 वोल्ट बनाते हैं। अगर हमारा कंट्रोल वोल्टेज 220 वोल्ट है, then the battery will be 1110, यानी कि 110 बैटरीज सीरीज में ज्वाइंट करके 220 वोल्ट बनते हैं। बैटरी की जो कैपेसिटी है वो एम्पियर आवर में मेजर होती है। जैसे कि 100 एम्पियर आवर की बैटरी सेट है तो वो बैटरी सेट अपना बैकअप कैसे देगी? तो अगर अपना लोड है एक एम्पियर, देन 100 आवर्स के लिए वो एक एम्पियर हमको सप्लाई कर सकती है। अभी अगर अपना लोड है 10 एम्पियर और बैटरी सेट है 100 एच का, तो वो 10 घंटे के लिए 10 एम्पियर हमेशा प्रोवाइड करेगी, यानी कि 10 घंटे के लिए आपके पास बैकअप रहेगा। तो सिंपल है उसका ए एच यानी कि एम्पियर इंटू आवर। अभी एम्पियर जैसे बढ़ेंगे आवर कम होंगे, एम्पियर कम होते हैं तो आवर्स बढ़ते रहते हैं। ऐसे ही 250 वोल्ट 250 एच की बैटरीज होती है और 350 एच की बैटरीज भी होती है। तो जैसे बैटरी होती है तो उसके लिए बैटरी चार्जर भी होता है। तो यहाँ पे एक फ़ोटो दिखाया गया है, वो बैटरी चार्जर का है। तो जो वो अपनी वन वन टेन वोल्ट की बैटरी है उसको चार्ज रखने के लिए यहाँ पे एक बैटरी चार्जर होता है। उसमें दो तरह की चार्जिंग होती है, एक होती है ट्रिकल चार्जिंग एंड एक होती है बूस्ट चार्जिंग, यानी कि float charging and boost charging. तो जब भी एसी सप्लाई अपने पास अवेलेबल रहेगा तब बैटरी चार्जर फ्लोट में रहेगा और वो एसी को डीसी कन्वर्ट करके बैटरी को चार्ज करेगा और अपना लोड जो है, यानी कि आपने आगे देखा था ऐसे एक एम्पियर या तो दस एम्पियर जैसा भी लोड है, उसको लोड को भी ये बैटरी चार्जर ही सप्लाई करेगा। जैसे ही अपना एसी सप्लाई फेल होगा तो बैटरीज जो चार्ज होगी वो बैटरीज थ्रू अपना लोड को सप्लाई जाएगा। और बूस्ट चार्जिंग होती है तो वो जब भी हमें बैटरीज को ज़्यादा चार्ज करना होता है तो हमें उसको बूस्ट देना पड़ता है, तो उसके लिए बूस्ट चार्जिंग भी होता है इसमें। नेक्स्ट कंपोनेंट जो है वो है एलटी पैनल। जैसे हमारे घर में पावर सप्लाई की ज़रूरत होती है एसी सप्लाई की, ऐसे ही Sub-station में अलग-अलग जगह पे एसी सप्लाई की ज़रूरत होती है। तो उसके लिए एक लो वोल्टेज पैनल रहती है, तो उसमें मेन इनकमर रहता है और अलग-अलग फीडर्स रहते हैं जो अलग-अलग जगह पे पावर सप्लाई देने के लिए होता है और वो अलग-अलग एम्पियर्स के हिसाब से उसमें स्विचेस होती हैं। तो जैसे जहाँ पे जैसा लोड है वहाँ पे वहाँ से हम पावर सप्लाई दे सकते हैं। उसमें थ्री फेज, सिंगल फेज ऐसी भी प्रोविज़न रहती है।
नेक्स्ट है कैरियर पैनल्स। जैसे हमने आउटडोर इक्विपमेंट्स में देखा था कि वहाँ पे C T, C V T, wave trap रहता है, तो वहाँ से जो कैरियर्स आती है वो L M U line matching unit से होकर P L C C panel तक आती है। और P L C C panel भी एक इंडोर control panel है जहाँ से कैरियर्स जो आते हैं उनका कन्वर्ट कन्वर्जन होता है या तो प्रोटेक्शन में या तो फिर टेलीफोनिकली एक Sub-station से दूसरे Sub-station में बात करने के लिए। तो उसके लिए यहाँ पे एक एक्सचेंज भी होता है। अभी हमने Sub-station के इंडोर इक्विपमेंट्स बहुत सारे देख लिए। अभी नेक्स्ट वीडियोस में हम देखेंगे एक एक इक्विपमेंट जो होता है उसके अंदर क्या होता है, उसका इम्पोर्टेंस क्या है, उसको कैसे कंट्रोल किया जाता है और स्विच यार्ड में वो क्या काम करता है, वो सब देखेंगे। आप सबसे निवेदन है कि आपको क्या जानना है Sub-station के बारे में वो आप हमें कमेंट कीजिए, तो हम अगले वीडियोस में वो सब चीज़ें लेके आए। Thank you and watch the next video please.